कबज की समस्या बिलकुल आम से परशानी हो गई है हाल ही में हुए एक स्टडी में ये पता चला कि 5 में से हर 2 व्यक्ति को कबज की परशानी है दोस्तों अगर हमारा पेट साफ नहीं रहेगा तो और भी कई सारी बिमारी आने में समय नहीं लगेगा इसमें से सबसे पहली परशानी है डिप्रेशन यानि कि जिन लोगों का पेट साफ नहीं होगा उन्हें डिप्रेशन अपने आप हो ही जाएगा लेकिन घवराईए नहीं आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेहदी आसान से घरेलो नुस्खे बताऊंगा जिसका प्रियोग करके आप कब्ज जैसी समस्या को चुटकियों में दूर कर सकते हैं तो दोस्तो आएए जानते हैं कि इस नुस्खे को बनाना कैसे है दोस्तो इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए होगा मुनक्का यहां दोस्तो मुनक्के को कुछ जगों पर काली किश्मेश भी बोलते हैं दोस्तो मुनक्के का प्रयोग आपको यहां पे करना होगा दोस्तो मुनक्के के सेवन से कब्ज बड़ी ही तीजी से दूर होता है कई research में भी ये पाया गया है कि मुनक्य का प्रयोग कपज को दूर करने की एक बहुत ही रामबान औसधी की तरह काम करता है दोस्तो यहाँ पे आपको लगभग 10 मुनक्य का प्रयोग करना है इस तरीके से आपको लगभग 10 मुनक्य ले लेने होंगे और इसे रात में सोने से पहले एक कप पानी में भिगो करके रख देना है सुबह जब आप सो करके उठेंगे तो आपको ये मुनक्के कुछ इस तरीके से दिखेंगे दोस्तो सुबह सुबह बिल्कुल खाली पेट आपको इस मुनक्के वाले पानी को पी लेना है इसके बाद इन बचे हुए मुनक्कों को आपको एक कप दूध में डाल लेना होगा इस तरीके से आप एक कप दूध ले लेंगे और इसमें इन बचे हुए मुनक्कों को इसमें डाल लेना होगा दोस्तों ध्यान रखिएगा कि दूद जादा गरम नहीं होना चाहिए दूद हलका सा ठंडा ही रहना चाहिए इस तरीके से आप इन मुनक्कों को इसमें डाल लेंगे इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे या फिर 10-15 मिनट के लिए इसे ऐसे ही दूद में भीगने के लिए छोड़ देंगे सुबा सुबा बिल्कुल खाली पेट ही आपको इस दूद को पी लेना है और इस मुनक्के को चबा चबा के खालेना है इससे आपका पेट बिल्कुल सुबा सुबा ही पूरी तरीके से साफ हो जाएगा दोस्तो ये नुस्का बहुत ही ज़्यादा असरदार रहता है उनके लिए भी जिनको बहुत सालों से कबज की शिकायत रहती है पेट ठीक से साफ नहीं हो पाता या फिर मल सक्त हो जाता है जिन लोगों को भूख नहीं लगती है या फिर कबज की वज़े से भूख नहीं लगती है उन लोगों के लिए भी ये नुस्का बहुत ही रामबार होता है दूस्तो जिन लोगों को दूद नहीं पसता है या फिर वे लोग ये सिकायत करते हैं कि उन्हें दूद नहीं पच पाता है तो वो क्या करें इसके लिए आपको इस दूद में एक चमच सौंफ की पाउडर को मिला लेना होगा ऐसा करने से चिन लोगों को दूद नहीं पसता है या फिर lactose intolerance की problem है वो दूर हो जाएगी दूद सही से पचेगा और पीट भी अच्छे से साफ होगा इस नुस्के का प्रयोग आप रोज जाना कर सकते हैं अगर आपको ये नुस्का पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप ऐसे ही health से related वीडियो देली देख पाए तो दोस्तो मैं मिलता हूँ आप से कल एक और नई वीडियो में तक तक के लिए नमस्कार